हेलो दोस्तों, welcome to complete study zero one. तो दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए मिक्स जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आ चुका हूँ। गाइज, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे GK, science GK, English and Hindi के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके सभी एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। दोस्तों, आपको पता है कि हमारी डेली रात को साढ़े आठ बजे क्लास होती है, तो साढ़े आठ हो चुके हैं, सभी के सभी क्लास में आ जाइएगा। और अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों आपके लिए वाली क्लास बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगी। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपके मोबाइल फ़ोन पर हमारी डेली क्लासों का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। या गाइस, हम जो वो आपके लिए छोटी से छोटी एंड बड़ी से बड़ी जानकारी भी टाइम टू टाइम अपडेट करवाते रहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए गाइस, आपका ज़्यादा समय वेस्ट न करते हुए अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, हम सबसे पहले साइंस से स्टार्ट करेंगे। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि what is the chemical name of Neela Thotha. नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन ए है कॉपर सल्फेट, बी है कैल्शियम कार्बोनेट, सी है सोडियम बाइकार्बोनेट एंड डी है सोडियम नाइट्रेट। आपको बताना है कि जो नीला थोथा है उसका रासायनिक नाम क्या है। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number A copper sulphate. जो नीला थोथा है गाइस, उसका जो रासायनिक नाम है वह कॉपर सल्फेट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which metal is not found in gun metal, यानी गन मेटल में कौन सी धातु नहीं होती है। ऑप्शन ए है कॉपर, बी है टीन, सी है जिंक एंड डी है लेड। तो दोस्तों, गन मेटल में कौन सी धातु नहीं होती है आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वे होगा लेड, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गन मेटल में गाइस कॉपर, टीन और जिंक तीन धातु होती है और जो लेड है ये नहीं होती है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन है गाइस कि what is the length of small intestine, यानी जो छोटी आंत है उसकी लंबाई कितनी होती है। 6.25 मीटर, 7.25 मीटर, 5.25 मीटर या फिर 4.25 मीटर। आपको बताना है कि जो छोटी आंत है उसकी लंबाई कितनी होती है। तो दोस्तों, छोटी आंत की लंबाई होती है 6.25 मीटर। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि beri beri is caused due to deficiency of, यानी बेरी बेरी किस विटामिन की कमी से होता है। काफ़ी इजी क्वेश्चन I hope कि सभी को क्वेश्चन आता होगा। तो vitamin A, vitamin B one, vitamin C या फिर विटामिन डी। आप लोगों को बताना है कि जो बेरी बेरी है वह किस विटामिन की कमी से होता है।
तो दोस्तों जो बेरी बेरी है वे विटामिन बी वन की कमी से होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और आपको एग्जाम में आ सकता है कि रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है, तो दोस्तों विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी। स्कर्वी होता है विटामिन सी की कमी से, रिकेट्स होता है विटामिन डी की कमी से, नपुंसकता या बांझपन होता है विटामिन ई की कमी से। और गाइस विटामिन के एक और होता है कौन, विटामिन के। विटामिन के की कमी से गाइस खून का थक्का नहीं बनता विटामिन के की कमी से। और गाइस एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन होता है साइंस से, विटामिन से, जो कि आपके एग्जाम में देखने को मिलता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ भी सकता है। दो क्वेश्चन बनते हैं जैसे कि गाइस <clears throat> वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से है और पानी में घुलनशील विटामिन कौन कौन से है। दोस्तों आप लोगों को बता दें कि जो बी और सी है वे हैं पानी में घुलनशील, और जो बाकी बचते हैं जैसे ए ई डी एंड के, ये है वसा में घुलनशील। तो आपको ये दो क्वेश्चन जो है नोट कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन गाइस ये दो क्वेश्चन को आप नोट कर लीजिएगा। काफ़ी स्टूडेंट इस क्वेश्चन में कंफ्यूज होते हैं, तो इस क्वेश्चन को जरूर पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the Param Kanchenjunga क्या है? परम कंचनजंगा क्या है दोस्तों? पर्वत श्रृंखला है, हिमखंड है, सुपर कंप्यूटर है या फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो जो परम है दोस्तों, परम परम कंचनजंगा ये है एक सुपर कंप्यूटर, इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, option C is the right answer. अगला क्वेश्चन है कि who, who was the first women governor of India, Bharat की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? लक्ष्मी, विजयलक्ष्मी पंडित, प्रतिभा पाटिल, मीरा कुमार या फिर सरोजिनी नायडू। तो भारत की जो पहली महिला राज्यपाल थी वे थी सरोजिनी नायडू, ऑप्शन इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कि भारत का सबसे बड़ा सूर्य मंदिर कहाँ है? कोणार्क, वाराणसी, चेन्नई या फिर त्रिवेंद्रम। तो भारत का जो सबसे बड़ा दोस्तों सूर्य मंदिर है वे है ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोणार्क में है। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है गाइस, होमवर्क है कि कोणार्क जो वो कौन से स्टेट में है, ठीक है, कहाँ है कोणार्क, जहाँ की <clears throat> भारत का सबसे बड़ा सूर्य मंदिर है कोणार्क में, और आपको बताना है कि कोणार्क है कहाँ पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि who was the first Miss World of India, यानी भारत की पहली मिस वर्ल्ड कौन थी? रीता फारिया, ऐश्वर्या राय या फिर सुष्मिता सेन या फिर प्रियंका चोपड़ा। कौन थी भारत की पहली मिस वर्ल्ड? तो गाइस भारत की पहली मिस वर्ल्ड थी रीता फारिया, ऑप्शन नंबर इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन है कि सिन्हुआ किस देश की प्रमुख समाचार एजेंसी है? जो सिन्हुआ है वे किस देश की प्रमुख समाचार एजेंसी है? जापान, दक्षिण कोरिया, चीन या फिर म्यांमार। तो दोस्तों ये है चीन की। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ से हमारे इंग्लिश के क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। तो दोस्तों इंग्लिश भी आपके एग्जाम में आती है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि order dash his release has been issued. Preposition से क्वेश्चन है गाइस। तो यहाँ पे कौन सा प्रेपोजिशन आएगा? फॉर आएगा, ऑफ आएगा, अबाउट आएगा या फिर ऑन आएगा। तो ऑर्डर गाइस ऑर्डर फॉर आएगा यहाँ पे। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। Order for his release has been issued. तो option A is the right answer. Next question है कि Mohini resembles dash her mother. तो यहाँ पे कौन सा प्रपोजिशन आएगा गाइस? विद, आफ्टर, टू या फिर नो प्रपोजिशन इज नीडेड. तो यहाँ पे कोई भी प्रपोजिशन नहीं आएगा। दोस्तों ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। नो प्रपोजिशन इज नीडेड, यानी कि कोई भी प्रपोजिशन नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, यहाँ पे सिनोनिम्स से क्वेश्चन है। सिनोनिम्स ऑफ द वर्ड, आपको सिनोनिम्स बताना है स्पोर्ड्रिक का। तो स्पोर्डिक का सिनोनिम्स क्या होता है? तो दोस्तों जो स्पोर्डिक का सिनोनिम्स होता है यानी कि पर्यायवाची शब्द वे होता है ओकेजनल। ऑप्शन इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि antonyms of the word, guys इनको नोट कर लीजिएगा। तो आपको पता है काफ़ी क्वेश्चन रिपीट होते हैं, पता नहीं आपके एग्जाम में सिनोनिम्स और एंटोनिम्स को जरूर नोट करिएगा। तो इस टाइप से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को भी मिल सकते हैं। एंटोनिम्स ऑफ द एक्सोनरेट, ठीक है, तो इसका क्या होगा? तो दोस्तों इसका एंटोनिम्स यानी कि विलोम शब्द वे होगा एक्यूज। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है करेक्ट स्पेलिंग, ठीक है, कौन सा क्वेश्चन दोस्तों आपको यहाँ पे बताना है स्पेलिंग कौन सी इसमें करेक्ट है। चार ऑप्शन है आपके सामने, जिसमें कि तीन की होंगी यहाँ पे गलत स्पेलिंग है और एक इसमें होगी सही स्पेलिंग। तो आप देख लीजिएगा कौन सा इसमें करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। T R A N S P A R E N T होता है ट्रांसपेरेंट, ठीक है, तो option A is the right answer. उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि शुद्ध शब्द है। गाइस यहाँ से हमारे हिंदी के क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। तो ऑप्शन ए है कौशल, बी है कौशल, सी है कौशल एंड डी है कौशल। तो आपको बताना है कि शुद्ध शब्द कौन सा है। दोस्तों कौशल कैसे पढ़ता है? तो दोस्तों यहाँ पे आप देख लीजिएगा, इंग्लिश में भी आपको शुद्ध शब्द छांटना था यानी कि करेक्ट स्पेलिंग छांटनी थी, और हिंदी से भी करेक्ट जो वो यहाँ पे करेक्ट शब्द छांटना है यानी कि शुद्ध शब्द छांटना है। पढ़ के जाना दोस्तों दोनों को, हिंदी वाले को भी एंड इंग्लिश वाले स्पेलिंग को भी, ठीक है। तो जो कौशल पढ़ता है वह पढ़ता है ऑप्शन इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौशल इस टाइप से पढ़ता है, option B is the right answer. उसके बाद संधि विच्छेद से तो क्वेश्चन आपको आता ही आता है। दोस्तों Hpssc के जो फेवरेट जो टॉपिक है, वे है एक शुद्ध शब्द से आते हैं, ठीक है। यानी जो अभी आपका एग्ज़ाम होता है क्लर्क का आठ सौ सतासी वाला उनतीस अगस्त को, उसमें यहाँ पे लगभग गाइस पाँच क्वेश्चन जो भी शुद्ध शब्द से पूछे गए थे। तो कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके कि पाँचों के पाँचों क्वेश्चन करेक्ट हैं। तो दोस्तों इस तरह से हिंदी जो होती है और रीजनिंग जो होती है वे आपके मेरिट में आने के चांस बढ़ा देते हैं। तो आप हिंदी और रीजनिंग से आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं जाना चाहिए। जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं गाइस, उनकी हिंदी जो वो कमज़ोर होती है और जो हिंदी मीडियम वाले होते हैं उनकी इंग्लिश थोड़ी सी कमज़ोर होती है। तो आप दोनों से दोनों को मैनेज कर लेना, थोड़ा थोड़ा पढ़ के जाना। तो चलिए अब संधि से क्वेश्चन है कि उच्छिष्ट की संधि विच्छेद क्या है। दोस्तों क्या है उच्छिष्ट की संधि विच्छेद? तो इसका हो जाएगा उत प्लस शिष्ट, ऑप्शन इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद समास, समास से भी क्वेश्चन आते हैं। तो Hpssc के चाहे गाइस आपका कोई सा भी पोस्ट कोड हो, समास और संधि तो आप, आपके एग्जाम में आते ही आते हैं। समास हो गया, शुद्ध शब्द हो गया और संधि हो गई, ये तीन तो नोट कर लीजिएगा। तीन जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। महात्मा में कौन सा समास है? द्विगु समास है, तत्पुरुष समास है, बहुव्रीहि समास है या फिर द्वंद्व समास है। तो दोस्तों महात्मा में तत्पुरुष समास हो जाएगा, ऑप्शन इसका बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है गाइस कि मूर्ख का पर्यायवाची शब्द नहीं है, यानी कि जो तीन ऑप्शन है यहाँ पे वो, वो पर्यायवाची शब्द होंगे मूर्ख के, और जो नहीं है वो अब बताना है आपको, ठीक है। तो दोस्तों जो मूर्ख के पर्यायवाची शब्द होते हैं वे होते हैं अबोध, जड़ और अज्ञ, तीनों क्या है ये मूर्ख के पर्यायवाची शब्द है, और जो नहीं है वे है भृंग। ऑप्शन इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। मुहावरा गाइस, मुहावरा एंड लोकोक्ति से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो Hpssc के जितने भी एग्जाम होते हैं मुहावरे से भी क्वेश्चन देखने को लगभग मिलता ही मिलता है। तो क्वेश्चन है कि अन्न का कन्न करना मुहावरे का अर्थ है क्या है? दोस्तों क्या होगा इसका अर्थ? किसी स्थान का त्याग आवश्यक हो जाना, व्यर्थ विलाप, बेबसी का भाव प्रकट करना या फिर बनी चीज को बिगाड़ देना। तो अन्न का कन करना, जैसे कि दोस्तों इसका आंसर होगा बनी चीज को बिगाड़ देना, जो अन्न का कन करना यानी बनी चीज को बिगाड़ देना। तो इसका option number D right answer हो जाएगा। दोस्तों ये थी हमारी आज की एक छोटी सी क्लास। I hope कि आपको अच्छी लगी होगी एंड आपको ये वाले क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। दोस्तों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, साइंस के क्वेश्चन भी और हिंदी इंग्लिश सभी के क्वेश्चन आज की जो क्लास में हमने आपको प्रोवाइड करवाए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता तो नोट कर लीजिएगा। तो गाइस अगर आप डेली हमारी इस तरह से डेली क्लासों का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपके मोबाइल फ़ोन पर भी हमारी डेली क्लासों का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो गाइस ये थी हमारी आज की एक छोटी सी क्लास। तो हमें यहाँ पे क्लास अपने समाप्त कर देनी चाहिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट साढ़े आठ बजे वाली क्लास के साथ कल रात को या फिर उससे पहले किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।